एक लालची गरीब किसान। एक बार की बात है, एक छोटा सा गांव था। उस गांव में एक गरीब किसान रहता था। उसके पास बहुत कम जमीन थी, लेकिन वह बहुत मेहनती था। वह अपनी जमीन पर बहुत मेहनत करता था और उससे जो भी मिलता था, उससे खुश रहता था। एक दिन किसान अपनी जमीन में काम कर रहा था कि तभी उसे एक चमकता हुआ पत्थर मिला। उसने पत्थर को उठाकर देखा और उसे लगा कि यह कोई सोने या चांदी का पत्थर है। वह बहुत खुश हुआ और उसे अपने घर ले गया। घर जाकर किसान ने पत्थर को अपनी पत्नी को दिखाया। उसकी पत्नी भी बहुत खुश हुई और उसने कहा कि वे इस पत्थर को बेचकर अपने घर की गरीबी दूर कर देंगे। अगले दिन किसान और उसकी पत्नी पत्थर को बेचने के लिए शहर गए। उन्होंने बहुत से दुकानदारों को पत्थर दिखाया, लेकिन किसी ने भी उस पत्थर को खरीदना नहीं चाहा। सभी दुकानदारों ने कहा कि यह पत्थर कोई कीमती पत्थर नहीं है, यह सिर्फ एक साधारण पत्थर है। किसान और उसकी पत्नी बहुत निराश हुए। वे वापस अपने घर जा रहे थे कि तभी उन्हें एक बुजुर्ग व्यक्ति मिला। बुजुर्ग व्यक्ति ने उनसे देखा और पूछा कि वे इतने निराश क्यों हैं। किसान ने बुजुर्ग व्यक्ति को पत्थर दिखाया और बताया कि वे इस पत्थर को बेचने आए थे, लेकिन किसी ने भी उसे खरीदना नहीं चाहा। बुजुर्ग व्यक्ति ने पत्थर को देखा और कहा कि यह कोई साधारण पत्थर नहीं है, यह एक जादुई पत्थर है। यह पत्थर जो भी इच्छा मांगी जाए उसे पूरा कर देता है। किसान और उसकी पत्नी बहुत खुश हुए। उन्होंने बुजुर्ग व्यक्ति को धन्यवाद दिया और अपने घर जाकर अपनी इच्छा सोचने लगे। उस रात किसान और उसकी पत्नी ने जादुई पत्थर से इच्छा मांगी कि वे अमीर हो जाएं। अगले दिन सुबह किसान और उसकी पत्नी उठे और उन्होंने देखा कि उनका घर बहुत बड़ा और आलीशान हो गया था। उनके पास बहुत से नौकर-चाकर थे और उनके घर में बहुत सारा धन-दौलत था। किसान और उसकी पत्नी बहुत खुश थे। उन्होंने जादुई पत्थर के लिए भगवान को धन्यवाद दिया और अपना जीवन खुशी से बिताने लगे। सीख: हमें जो भी मिला है उससे संतुष्ट रहना चाहिए। हमें लालच नहीं करना चाहिए। भगवान हमें जो दिया है बहुत दिया है, हमें इसी में खुश रहना चाहिए, ना कि लालच करना चाहिए। धन्यवाद।
अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में।